नमस्ते दोस्तों, सबको राम राम। ये देखिए, आज मैं एक gents sweater design बनाना सिखाऊंगी आपको। और देखिए, स्वेटर में बनने के बाद कितना सुंदर लगता है। ये डिज़ाइन जो है ना सदाबहार है, हनीकॉम्ब डिज़ाइन बोलते हैं इसको, मधुमक्खी के छत्ते जैसा डिज़ाइन लगता है ये देखने में। और बहुत आसान है बनाना। और इसको बनाने में कई बार ना जब गड़बड़ होती है, वो गड़बड़ ना हो वो तरीका भी मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि काफ़ी लोगों ने इसके बारे में मेरे को बोला है कि ये डिज़ाइन जब बनाते हैं ना तो कई बार गलतियां हो जाती हैं, तो मैं वो तरीका आपको बताऊंगी जो बहुत अच्छे से आप इसको बना लें। तो देखिए कितना सुंदर लगता है स्वेटर में बनाने के बाद, और बहुत ही आसान, सीधी उल्टी दोनों दो सिलाई में बनता है ये। और जितने भी आपको स्वेटर में फंदे डालने हैं उतने फंदे डाल के और इसको फिर आप शुरू करें इस तरीके से। तो देखिए कैसे ये बनाना है वो बताऊंगी मैं, और स्वेटर में इसमें मैंने कितने फंदे डाले हैं वो भी बताऊंगी। देखिए पहले आप थोड़े से फंदे में डाल के इसको ट्राई करें, फिर उसके बाद बनाएं। देखिए मैं थोड़े से फंदे में ही डाल के बनाऊंगी और मेरे साथ साथ आप भी बना सकते हैं, और इसमें बिल्कुल भी गलती नहीं होगी। आपको ये दो सिलाई बहुत ध्यान से देखनी है। देखिए पहला फंदा हमने उतार लिया और दूसरा फंदा जो है इस पे हम उतार बना उतारने के बाद इस पे लपेट करेंगे, बनाएंगे नहीं। फिर एक फंदा हम बना लेंगे उल्टा, फिर इस पे हम लपेट करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर एक ऐसे लपेट करेंगे, एक उल्टा बनाएंगे, फिर ऐसे एक लपेट करेंगे, एक उल्टा बनाएंगे, फिर एक ऐसे लपेट करेंगे, एक उल्टा बनाएंगे, फिर इस पे हम ऐसे लपेट करेंगे और ये फंदा हम उल्टा बनाएंगे। फिर उसके बाद देखिए डिजाइन की दूसरी सिलाई, दूसरी सिलाई आपको बहुत ध्यान से देखनी है, उसमें बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगी। अब देखिए पहला फंदा हम उतार लेंगे या बना लें, वो आपकी मर्जी है। और ये जो आपको ये बल दिख रहा है इसको धागा आगे करके हम ऐसे उतार लेंगे, फिर इस फंदे को हम बनाएंगे पहले को, फिर दूसरे। तो ये बल डालने के बाद आपको दो फंदे बीच में बनाने हैं और वो अपने आप आपको बीच में दिखाई दे जाएंगे, और फिर ये बल आएगा, बल को उतार लेना है। फिर दो फंदे आपको उल्टे दिखाई देंगे तो ये उल्टे बना लेने हैं। और इस डिजाइन में दोनों सिलाई उल्टी बनेंगी, सीधी भी और उल्टी भी। अब देखिए ये बल आ गया, लपेट ये बना लिया हमने, फिर दूसरा, फिर ये बना लिया, फिर ये उतार लिया, ये बना लिया, दो, ये उतार लिया, फिर दो उल्टे, फिर ये उतार लिया तो दो उल्टे।
ये देखिए बहुत ही आसानी से ये डिज़ाइन बनने वाला है। इसमें ना गड़बड़ हो जाती है, कहीं होते हैं शिकायत आती है कि इसमें भूल जाते हैं, तो आप इस तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल नहीं भूलेंगे। अब देखिए पहला फंदा हमने ऐसे उतार लिया। अब आपको ये दिख रहे हैं आपको ऐसे फंदे, ये देखिए इसमें अगर मैं ये डाल देती हूँ ना सिलाई में तो तीन तीन के हिसाब, ये एक फंदा छोड़ के जो हमने एक्स्ट्रा लिया था एच वाला, तो तीन तीन के जोड़े दिखाई देंगे आपको, ऐसे तीन तीन फंदे, एक बल वाला दो फंदे, तो सारे फंदे इस तरीके से दिखाई देंगे। तो वो हमें क्या करना है, देखिए पहला फंदा हम इस तरीके से, जो अगर आपको ऐसे बिना बने उतारना है तो बिना बने उतार के धागा आगे कर लेंगे। और ये जो दिख रहे हैं दो, इन फंदों को तो हमें बना लेना है, और ये जो सिंगल फंदा है इस पे हमें फिर से ऐसे बल डालना है, लपेट करनी है। फिर ये देखिए दो फंदे बना लेने हैं, फिर इस पे बल डालना है। फिर ये दो फंदे हमें बना लेने हैं, इस पे बल डालना है। फिर दो बना लेने हैं और इस पे बल डालना है। तो जिस पे बल डालना है ये बीच का फंदा आपको आ, आ, एक सिंगल दिखाई देगा, तो बहुत आसानी से आप समझ जाएंगे कि ये हमें कैसे करना है। फिर देखिए ये दो फंदे ऐसे और ये फंदा लास्ट वाला सीधा बनाए या उल्टा, वो आपकी मर्जी है। ये देखिए फिर उल्टी सिलाई, फिर हमें सेम इसी तरीके से रिपीट करनी है। देखिए एक फंदा हम बना लेंगे, ये जो बल है उल्टी सिलाई में हमें ये बल उतारना है और दो फंदे बनाने हैं। फिर ये ध्यान रखना है उल्टी सिलाई में दो फंदे उल्टे बनाने हैं, ये बल उतारना है। ये देखिए अगर आप ये ध्यान कर लेंगे ना कि उल्टी सिलाई में बल उतारना है और दो फंदे उल्टे बनाने हैं बीच में, तो बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगी। ये बल उतार लिया, दो फंदे हमने बना लिए। फिर ये तीसरा एच वाला। अब देखिए ये देखिए दिखना शुरू हो गया। अब पहला फंदा हम ऐसे उतारेंगे, अब सीधा फंदा फिर हमें उसी तरीके से बनाना है। देखिए अब ये सिंगल फंदा दिख रहा है तो इस पे धागा करके आगे हम इस पे ऐसे बल डाल लेंगे और दो का एक करेंगे। सीधी सिलाई में दो का एक करना है जब बल डल जाता है। उसके बाद हम फिर इस पे बल डाल लेंगे, ये दो का एक कर लेंगे। फिर इस पे बल डाल लेंगे, ये दो का एक कर लेंगे। फिर इस पे बीच वाले पे बल डाल लेंगे, दो का एक कर लेंगे। बस यही हमें करते हुए जाना है। फिर देखिए इस पे बल डाल लेंगे, ये हमें ऐसे बनाना है। फिर उल्टी सिलाई, उल्टी सिलाई में फिर हमें यही ध्यान रखना है, सीधी और उल्टी। उल्टी सिलाई में ध्यान यही रखना है कि ये जो बल है ये उतारना है, दो फंदे हमें उल्टे बनाने हैं। फिर ये बल उतारना है, दो फंदे उल्टे बनाने हैं। अपने आप से उल्टे फंदे आ जाएंगे आपके सामने। और गलती इसमें कहाँ होती है वो भी मैं इसमें बताऊंगी अगली बार, अगली उल्टी आएगी जब। ये बल उतार लिया तो दो उल्टे, ये उतार लिया दो उल्टे, फिर ये उतार लिया, ये दो उल्टे हो गए, ये उतार लिया, फिर ये दो उल्टे, फिर ये उतार लिया, फिर दो उल्टे। देखिए बिल्कुल सेट एकदम हो जाता है, फिर यहाँ कोई गड़बड़ नहीं होगी हमारी। अब ये देखिए डिजाइन शुरू हो गया। अब इसमें पहला फंदा उतार लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे और अब सीधी सिलाई आ, आ गई तो ये जो बल डला हुआ है ये फंदा हमारा बनेगा और इस पे हमें फिर से बल डालना है। बस सीधी उल्टी दो सिलाई का यही डिजाइन है। अब मैं अगली सिलाई में ये बताऊंगी कि हम गलती कहाँ करते हैं जो ये डिजाइन बिगड़ता है। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही आसान डिजाइन है, लेकिन इसमें कई शिकायतें होती हैं कि इस, ये भूल जाते हैं, गड़बड़ हो जाती है। तो सीधी सिलाई में ये ध्यान रखना है कि दो का एक करना है बल डाल के। जब शुरुआत करते हैं तो हमें दो का एक नहीं करना, पहली सिलाई में हमें एक पे लपेट करना है, एक उल्टा बनाना है और उसके बाद फिर हर सिलाई पे दो का एक करेंगे। सीधी सिलाई में ये बल वाला और ये फंदा, और उल्टी सिलाई में देखिए उल्टी सिलाई में हम गलती कहाँ करते हैं, ये जो दो फंदे हैं ये हमें बना लेने हैं। कई बार हम क्या करते हैं कि ये जो धागा है ये पीछे करके इसका फंदा ये निकाल के बनाते हैं, तो ये और ये फंदा इधर, फिर ये फंदा है तो इधर आ जाता है, यहाँ फंदा एक बच जाता है, फिर हम इसके बीच वाला फंदा निकाल के दो करते हैं तो वहाँ गड़बड़ हो जाती है। हमें बीच वाला फंदा नहीं निकालना, जो ये बल डला हुआ है ना ये अपने आप आगे होता है। अगर ये आगे नहीं है तो इधर फंदा समझो हमारा गड़बड़ है, घट गया या कुछ भी हो गया, गलत हमने शुरू किया। तो ये देखिए बल डाल लिया इसमें और ये हमने दो बना लिए, फिर, फिर हमने ये बल डाल लिया और दो बना लिए। तो ये जो बल डाला ना लपेट सा, ये अपने आप ही आगे फंदा होता है, तो समझो सही है हमारा। अगर ये पीछे से हम निकालते हैं ना फंदा ऐसे पीछे करके तो वहाँ गड़बड़ होती है। अब देखिए ये लपेट हो निकाल लिया और ये दो फंदे हमने ऐसे कर लिए। सीधी उल्टी दो सिलाई का बिल्कुल सिंपल सा डिजाइन है। ये देखिए अब सीधी सिलाई एक बार आप और ध्यान से देख लें। जब हम शुरू करते हैं ना तो एक पे हम लपेट करते हैं, फिर एक उल्टा बनाते हैं, तो वो शुरुआत में ही सिंगल फंदा होता है। उसके बाद जितने भी फंदे आएंगे सीधी सिलाई में, ये फिर लपेट करा हुआ फंदा होगा डबल सीधी सिलाई में, और एक ये सिंगल होगा जिस पे हम लपेट करेंगे। बस इसका यही तरीका है याद रखने का कि सीधी सिलाई में हमें एक फंदा ऐसे उतार के इस पर लपेट करना है, दो का एक करना है।
फिर ऐसे हमें लपेट करना है, फिर दो का एक करना है, फिर ऐसे लपेट करना है, दो का एक करना है। ये बल सहित दो फंदे होते हैं, ये होता सिंगल ही फंदा है जिससे हमारा डिजाइन बनता है। तो जब इस शुरुआत करते हैं तो वो जब हम बल डालते हैं तो एक ही फंदा बनाते हैं। जैसे हमने शुरुआत की थी ना, तो एक पे बल डाला था, एक उल्टा बनाया था, एक पे बल डाला था, एक पे उल्टा, फिर इसके बाद बल डलते चले गए, हर फंदे पे बल होते हैं सीधी सिलाई में, तो वहाँ ये फंदे दो के एक करने हैं। और उल्टी सिलाई में ध्यान यही रखना है कि जो हमारा वो बल डला हुआ फंदा है ना, वो वो हमारा आगे आना चाहिए। देखिए बिल्कुल सही तरीके से एकदम सेट होगा। अब जैसे देखिए ये फंदा हमने उतार लिया या बना लिया जैसा भी, फिर इसके उतारते ही हमें ये जो फंदा है ना, ये वाला, ये उल्टा बनेगा। ये फंदा देखिए ऐसे है और ये ज, ये सिंगल फंदा इसमें ये रहेगा, तो इसमें हमें यहाँ शुरुआत में जब इस इधर लपेट आ जाता है ना, तो ये ये वाला उतार लेना है। ये देख लेना है कि यहाँ दो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, तो ये बना लेने, फिर तीसरा ये लपेट का, तो हर बार दो दो का सही हो जाएगा। शुरुआत का ही ध्यान रखना होता है। शुरू में ये एक बार कभी-कभी बीच में सिंगल फंदा आएगा तो आपको ऐसे दिखेगा उल्टी साइड से, तो ये एक फंदा बनाने के बाद इसको ऐसे कर लेना है, तो उससे क्या होगा, साइड में भी डिजाइन पूरा रहेगा। नहीं तो कई बार क्या होता है ना, डिजाइन कट जाता है साइड से, तो इसलिए मैं आपको पहचान के लिए बता रही हूँ कि कई बार फिर देखिए इस बल के बाद में ये दो फंदे बीच में रहेंगे और फिर तीसरा ये, तो यही करते करते हमारा पूरा डिजाइन बनता हुआ चला जाएगा। देखिए अब ये डिजाइन बिल्कुल हमारा एकदम इसी तरीके से एकदम सेट हो जाएगा। दो सिलाई बस सीधी और उल्टी। सीधी में हमें ध्यान ये रखना है कि ए, जब हम शुरुआत करते हैं तो एक फंदे पे लपेट करते हैं कि उल्टा बनाएंगे। उल्टी सिलाई में हमें जो बल डाला है हमने लपेट किया वो उतारना है, दो फंदे हमें बनाने हैं उल्टे ही, सीधी उल्टी दोनों ही सिलाई में उल्टे बनेंगे। और ये बहुत ही आसान डिजाइन है और एक बार आप दिमाग में एकदम सेट हो जा हो गया ना ये, तो फिर आप एकदम भूलेंगे नहीं इसको। तो जब भी आप इसको ट्राई करें तो इतने से फंदे डाल के बारह तेरह फंदे, पंद्रह फंदे या ग्यारह फंदे इस तरीके से डाल के इसको शुरू करें आप। तो देखिए अब मैं आपको बता देती हूँ। अब देखिए इसमें ढाई सौ ग्राम ऊन लगी है और दस नंबर की मैंने इसमें सिलाई लगाई है। वर्धमान की ऊन जो आती है ना, दस नंबर से बहुत अच्छे से बन जाते हैं। और इसमें मैंने फंदे डाले हैं नीचे एक सौ दस। तो इस, इस वाले स्वेटर में हमें बढ़ाने की ज़रूरत नहीं होती फंदे, ये अपने आप ही एकदम थोड़े से इसमें फंदा खुलता है ऊपर जाके डिजाइन में। तो देखिए आज की ये वीडियो थी, कैसी लगी आप बताना ज़रूर कमेंट में लिखकर।